Hello and welcome back. Decoration की अगर बात की जाए तो फ्रिज का टॉप पार्ट जिसको डेकोरेट करना हम कई बार इग्नोर कर देते हैं, पर अगर इसको हम अच्छे से डेकोरेट करें, इसको ऑर्गेनाइज़ करें तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा भी लगता है और फंक्शनल भी बन जाता है। और मैंने इसको कैसे डेकोरेट किया है आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो मैंने अपने फ्रिज के ऊपर ये एक कवर बिछा दिया है जिसके दोनों साइड्स पे हैं पॉकेट्स, और फ्रिज टॉप के ऊपर मैं रख रही हूँ ये एक फ्लावर वास। फ्लावर्स किसी भी प्लेस की ब्यूटी को बहुत ज़्यादा एनहेंस कर देते हैं, इसलिए मैं फ्लावर्स का यूज़ करती हूँ। तो ये एक मैंने लिया है सर्विंग बोल्स, जिसके अंदर स्नैक्स वगैरह रखते हैं जो कि टी टाइम में हमारे काफ़ी काम आते हैं, और अगर फ्रिज पे पड़े हों तो इनको लेना भी काफ़ी इजी रहता है और दिखने में सुंदर तो ये लग ही रहे हैं। तो इसके बाद मैंने लिया है ये एक कप और उसके अंदर मैंने पेन पेंसिल रखी है और एक बॉटल ओपनर रखा है। तो ये सारी चीज़ें फ्रिज पे रखी होनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब भी हमने कोई सामान लिखना हो अपनी ग्रॉसरी आइटम्स तो यहाँ से पेन वगैरह लेके हम इजीली लिख सकते हैं। और साथ में मैंने एक कैट प्लेस कर दी है और जो साइड वाली पॉकेट्स हैं उनको मैं ज़्यादा भरना पसंद नहीं करती, क्योंकि ये ज़्यादा फ्लफ़ी फ्लफ़ी अच्छी नहीं लगती। तो इसकी एक साइड में एक पॉकेट में मैं ये जो एलपीजी की कॉपीज़ होती हैं वो इसके अंदर डाल देती हूँ। और ये एक नोटपैड है ग्रॉसरी आइटम नोट करने के लिए, ये भी किचन में होना बहुत ही ज़रूरी है। तो थर्ड पॉकेट के अंदर मैं ये रबर बैंड्स रख देती हूँ, क्योंकि कई बार कोई आइटम्स जब बच जाती हैं पैकेट बॉक्स में डालने के बाद तो ऊपर से ये रबड़ लगा के रख देते हैं, तो यहाँ से लेना काफ़ी इजी रहता है। तो सेकंड अरेंजमेंट में मैंने ये लिए हैं पिकल जार्स सेरेमिक के बने हुए, क्योंकि मेरा जो डाइनिंग टेबल है वो फ्रिज के बिल्कुल पास ही है, इसलिए यहाँ से पिक करना काफ़ी इजी रहता है। और साथ में एक सेरामिक का मैंने प्लांटर लिया है जिसके अंदर लाइव प्लांट लगाया हुआ है। और ये एक पेन होल्डर लिया है जिसके अंदर मैंने पेन्स रखे हैं। तो अब इनके साथ मैं लगा रही हूँ ये सॉल्ट एंड पेपर डिस्पेंसर है ये। तो ये भी काफ़ी एक फंक्शनल सा लुक क्रिएट हो गया है। सारी चीज़ें जो है हम डेली रूटीन में यूज़ करते हैं। तो इस तरह से अगर हम अपने फ्रिज को डेकोरेट करें तो वो डेकोरेटिव तो लगेगी ही, साथ में काफ़ी ज़्यादा फंक्शनल भी होगी, ईजी टू यूज़ होगी। तो ये थे मेरे दोनों अरेंजमेंट्स। अगर आपको मेरे ये वीडियो के दोनों अरेंजमेंट अच्छे लगे हों तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thanks for watching.